Hello everyone, how are you? myclassroom के प्लेटफॉर्म पे आपका वेलकम है। मैं आपका दोस्त, मैं आपका टीचर ज़ीशान रसूल खान आज नए सेशन के डिस्कशन के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। ठीक है, NSO का नया सेशन, नया चैप्टर, नया टॉपिक और नए सेशन में हम 2019-20 सेशन के लिए आए हुए पेपर पे हम अपना डिस्कशन करेंगे, राइट। तो इससे पहले, इससे पहले जब आपने हमें हमारे सेशन को एक्सेस करा होगा तो आपको सारे गाइडलाइंस के बारे में लगभग वहाँ, वहाँ से आपको अवेयरनेस हो गई होगी, राइट। साथ ही साथ आपको यहाँ पे बताना ज़रूरी है कि हम अपार्ट फ्रॉम BIOLOGY, BIOLOGY के अलावा भी इसी प्लेटफॉर्म पे आपको LOGICAL REASONING से आए हुए क्वेश्चन, CHEMISTRY में आए हुए क्वेश्चन, PHYSICS में आए हुए क्वेश्चन डील कर रहे हैं, ठीक है। सो, अब आगे बढ़ने से पहले एक फास्ट रिकैप कर लेते हैं गाइडलाइंस का, ठीक है। पेपर कैसा आता है, क्या पैटर्न होता है, तो प्लीज़ ज़रा देख लें, समझ लें और उसके बाद सारा डिस्कशन हम शुरू करें, right. So the paper consist of three section, okay. First section consist of 10 question that is based on logical reasoning, while the second section is consisting of science section that constitute about 35 questions. Similarly, third section, that is achiever section, and it consists of 5 questions. And please, once again I am emphasizing here so that any data can't, uh, can't get mixed, missed while attempting the paper. So please make sure that your name, school code, class roll number, mobile number, etc. are properly filled in the OMR sheet, uh, while attempting the paper. ठीक है। तो इसके अलावा एक और थोड़ा सा स्ट्रेस यहाँ पे देना चाहूँगा कि आपका अचीवर सेक्शन जो है उसके जो मार्क्स होते हैं, हालांकि 5 क्वेश्चन हैं बट उन 5 क्वेश्चन के जो मार्क्स हैं all together that is 15 marks और हर एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का होता है। याद रखें हर एक क्वेश्चन कंपलसरी है, no negative marking is given, ठीक है। आपको हर एक क्वेश्चन के लिए एक करेक्ट आंसर होगा, बाकी 3 ऑप्शन जो होंगे वो आपके गलत होंगे या उससे अप्रोप्रिएट नहीं होंगे। While filling the OMR or answering the OMR, please make sure that you are using HB pencil, blue or black ballpoint pen only. Okay, and this is the pattern and this is the correct form of filling the OMR sheet. Please make sure that this OMR is filled or circled all together. There is no space इस, इस स्पेस से ये ना बाहर निकलें ना इस स्पेस को ये क्या करें, इनकम्प्लीट दिखना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपका कंप्यूटर इस चीज़ को तब परसीव करता है जब ये कंप्लीट फिल होता है। अगर इसको इनकम्प्लीट फिलिंग या ओवर फिलिंग का सिचुएशन मिला, ठीक है, वो आपके आंसर को वहीं पर रिजेक्ट कर देगा, भले से भी वो सही क्यों ना हो, ठीक है। So please make sure that no mistake is, is given from your side, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आज इस सेशन में बेसिकली हमने आपको बताया भी कि 2019-20 के पेपर को हम डिस्कशन में रखेंगे, वो भी BIOLOGY के पेपर को। इसी प्लेटफॉर्म पे मेरे भाई आपको LOGICAL REASONING, PHYSICS, CHEMISTRY भी मिलेंगे 2019 के 19-20 सेशन के पेपर। ओके, सो आगे बात करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन साइंस सेक्शन का किस चैप्टर से है, वो चैप्टर है आपका रिप्रोडक्शन इन प्लांट, ठीक है। रिप्रोडक्शन इन प्लांट में हमें आइडेंटिफाई करने के लिए क्वेश्चन दिया गया है। यहाँ पे आपका प्लांट है, इस प्लांट में सर्टेन कैरेक्टर, सर्टेन आपके, अ, क्लूज छिपाए गए हैं, उसके बिहाफ पे हमें क्या देना है, यहाँ पे आंसर इनके फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या कहता है कि एक प्लांट दे दिया गया है, उसका सबसे पहला प्रॉपर्टी ये है कि वो वेजिटेटिवली रूट के मेथड से क्या करता है, अपने आप अपना प्रोपेगेशन करता है, खुद को क्या करता है, रिप्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है। तो वो प्लांट कौन सा हो सकता है, ये एक्स प्लांट है, ठीक है, एक्स प्लांट। सिमिलरली दूसरा प्लांट है जो लीव्स के मेथड से क्या कर रहा है, अपना वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन या प्रोपेगेशन प्रोसीड कर रहा है, वो वाई प्लांट है। सिमिलरली तीसरा क्लू जो दिया गया जेड प्लांट के लिए, वो ये कि स्टेम के थ्रू इसमें वेजिटेटिव प्रोपेगेशन पॉसिबल हो रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो अब देखिए यहाँ पे रूट के थ्रू प्रोपेगेशन हो रहा है और एक्स के कैटेगरी में यहाँ पे चार प्लांट दे दिए गए हैं आपको अलग-अलग ऑप्शंस में, ठीक है। तो क्या वो ब्रायोफाइलम हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। Bryophyllum is known for leaf propagation, ठीक है। क्या पोटैटो हो सकता है? पोटैटो नहीं होगा। Potato is known for stem. आपके हेल्प के लिए मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ये लीफ से होता है, ये स्टेम से होता है। एस्पेरेगस, क्या एस्पेरेगस लीफ रूट से होता है? बिल्कुल होता है। And begonia, begonia is also well known, similar to bryophyllum, that it reproduces by leaves, so it is also a leaf example, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको सारे हिंट के क्या कर रहे हैं, एनालिसिस, इसको एक्सपैंड करके मैंने आपको दे दिया। अब इसी के बिहाफ पे अगर हम बात करें तो ऑप्शन सी अभी हमें ज़्यादा सुटेबल लग रहा है, बाकी option A B and D हमें साफ-साफ दिख रहा है कि ये नेग्लेक्ट किया जा सकता है। अब ज़रा और हेल्प ले लें, वाई के लिए। वाई का हिंट बोलता है कि लीव से प्रोपेगेशन बॉगनविलिया में नहीं मिलेगा, बॉगनविलिया में नहीं मिलेगा, डेलिया में नहीं मिलेगा, बिगोनिया का भी मैंने बताया आपको लीफ से होता है, ऑक्सैलिस तो कतई नहीं होगा, ठीक है। स्टेम से, स्टेम से रेडिश नहीं, रूट है, ये रूट होता है बिगोनिया, अभी लीफ बताया। जिंजर, जिंजर स्टेम अपने आप में ये स्टेम है तो ये तो बिल्कुल होगा। एस्पेरेगस अभी हमने आपको बताया ये रूट है तो ये तो बिल्कुल रिजेक्ट होगा, ठीक है। इसलिए ऑप्शन सी जो है वो आपका सही आंसर मार्क किया जाना चाहिए और यही इसका आंसर होगा। आई बात समझ में? अगर फिर भी आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो प्लीज़ बराए मेहरबानी आप अपने डाउट्स को हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख सकते हैं, हम इस पे फिर से आपके लिए कुछ ना कुछ डिस्कशन लेकर के हाजिर हो सकेंगे, ठीक है। आगे बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है nutrition in plant and animal. यहाँ पे एक फिल इन द ब्लैंक्स दिया गया है। अब इस इन फिल इन द ब्लैंक्स में से हमें वो ऑप्शन सेलेक्ट करनी है जो इस फिल इन द ब्लैंक्स को करेक्टली क्या कर सके, फिल कर सके। इनमें से ऐसे कॉम्बिनेशन को लेना है जो सही से इसमें फिल हो रहा है। तो उससे पहले हम इस फिल इन द ब्लैंक्स को कंप्लीट कर लें तो हमारे पास सारा ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, फिल्टर आउट हो जाएगा, ठीक है। तो ये कहता है paramecium has stiff hair like structure called. Paramecium में याद रखिएगा, पैरामीशियम जो होती है इसके बॉडी के चारों तरफ आपको हेयर लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, इसे बेटा हम बोलते हैं सीलिया, ठीक है। ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो होता है ये कहलाता है सीलिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो फिल इन द ब्लैंक्स का पहला फिल होगा वो सीलिया होगा, और सीलिया ये यूज ही करता है इंजेशन के लिए, ठीक है। Hydra, hydra is a lower animal, lower class of animal, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, टेंटिकल्स होते हैं। It has a number of tentacles around its mouth that entangle small aquatic and kill them with phagocytic, ठीक है, स्टिंगिंग, स्टिंगिंग सेल होते हैं। इसमें क्या होता है, इस टेंटिकल्स में निडल लाइक, निडल लाइक स्ट्रक्चर मिलता है। तो जब भी वो, जब भी वो अपने प्रे को पकड़ता है तो उसमें क्या करता है, उस निडल से सर्टेन केमिकल इंजेक्ट कर देता है, जिसकी वजह से वो क्या हो जाता है, ऑर्गेनिज्म बेहोश सा हो जाता है। और उसके बाद उसको वो उसके ऊपर वो क्या कर लेता है, शिकार करके उसको ख़त्म कर देता है, ठीक है। Frog uses its long sticky tongue, यहाँ पे टंग होगा, to catch insect. Mosquito suck up the blood of animal with its proboscis, यहाँ पे प्रोबोसिस होगा और ठीक है फीडिंग ट्यूब भी कह सकते हो इसको।
ठीक है, अब जरा हम यहाँ देखें क्या और fill in the blanks two, fill in the blanks two में सीलिया हम रख सकते हैं, नहीं रख सकते हैं। ठीक है, क्या ये एब्जॉर्प्टिव होता है, नहीं होता है। ठीक है, थर्ड के लिए फोर लिम्ब ले सकते हैं हम, नहीं, नहीं ले सकते हैं, तो ऑप्शन ए को रिजेक्ट कीजिए। फर्स्ट कहता है टेंटिकल्स इंजेशन, ये भी रिजेक्ट होगा। ठीक है, फर्स्ट के लिए सीलिया हाँ है बिल्कुल, और सेकंड के लिए टेंटिकल्स और सेकंड टेंटिकल्स एंड स्टिंगिंग, ये बात सही है, ऑप्शन सी सही दिख रहा है। फोर्थ में आ जाइए, क्या ये हम थर्ड के लिए यूज कर सकते हैं टंग, बिल्कुल, मगर यहाँ पे जो क्या कह रहा है प्रोबो, हमने अभी आपको बताया फीडिंग ट्यूब या प्रोबोसिस होती है, ना कि सूडोपोडिया। सो सूडोपोडिया के आ जाने की वजह से ये आंसर भी गलत हो गया। Pseudopodia is used for locomotion in case of amoeba. एक प्रोटोजोआ में, प्रोटोजोआ में सूडोपोडिया यूज किया ही जाता है मूवमेंट के लिए, लोकोमोशन के लिए। ठीक है, सो इस तरीके से ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आंसर होगा। Next question, nutrition in plant and animal. यहाँ पे आपको, यहाँ पे जो है आपके सामने काउ का एलिमेंट्री कैनाल दिया गया है। ठीक है, काउ के एलिमेंट्री कैनाल को यहाँ पे रिप्रेजेंट किया गया है, यहाँ पे मार्किंग कर दी गई है आपको एक्स वाई एंड जेड के थ्रू, सर्टेन लेबलिंग दी गई है W X Y and Z. अब ये कहता है कि इन, इस लेबल के अकॉर्डिंग कौन सा ऐसा पार्ट है जो इनकरेक्ट शो कर रहा है या इसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन जो दी गई है वो इनकरेक्ट दी गई है। ठीक है, तो बात करें सबसे पहला option, the part label W X Y and Z are called rumen, abomasum, reticulum and omasum respectively. ये बात सही है। ये डब्ल्यू आपका रूमेन है, एक्स जो है आपका अबोमेसम है, साथ ही साथ वाई जो है रेटिकुलम है और जेड जो है वो आपका ओमेसम है। साथ ही साथ ये कहता है कि the part labelled X is true stomach, the part labelled X is true stomach, ये बात सही है। एक्स जो है आपका ये ट्रू स्टमक होता है, that is X is here abomasum. So I am writing for you this X is abomasum, W is your rumen, ठीक है, and Y is the reticulum, and Z is the omasum. ठीक है, तो ये स्ट्रक्चर जब हमें मालूम है तो part labelled X is true stomach, सही बात है, ये स्टमक जो है वो क्या है, ट्रू स्टमक है। ठीक है, food is completely digested in W and Y. W क्या है हमारा बेटा, W है हमारा र्यूमन। ठीक है, W is the rumen and ये कह रहा है Y, Y is this reticulum. क्या इसमें आपका कंप्लीट डाइजेशन होगा? नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि cow is also a mammal just like us. ठीक है, और हमारा, हम ह्यूमंस में जो कंप्लीट डाइजेशन होता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, और स्मॉल इंटेस्टाइन जो का जो लोकेशन है वो ये रहा। So this location is the small intestine. So statement number, statement given here option C is incorrect. Option D none of this की रिक्वायरमेंट नहीं बैठ रही है। ठीक है, so option C is the correct answer for this question. Please mark this, option C is the correct answer for this question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, बॉडी मूवमेंट से आता है। बॉडी मूवमेंट में ये कहते हैं कि read the given statement and select the incorrect one. Pelvic girdle is the body region where legs are attached to the hips. This is the pelvic girdle. ठीक है, this is the pelvic girdle. यहाँ पे आपके लेग्स अटैच होते हैं। क्या ये बात सही है? Legs are attach to the hips, बात सही है, ऑप्शन इज करेक्ट। ठीक है, this option is correct. फिर आता है next statement, the number of vertebrae in the vertebral column is 33, ये भी बात सही है। Snail move with the help of pseudopodia, pseudopodia के हेल्प से ये नहीं मूव करता है। सूडोपोडिया के हेल्प से जो मूवमेंट शो करता है वो कौन करता है? अमीबा के केस में हमें देखने को मिलता है, हमने अभी पहले डिस्कस किया था कुछ देर पहले। और नन ऑफ दिस की रिक्वायरमेंट यहाँ पे नहीं बैठ रही है। सो, इसके अकॉर्डिंग द इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन सी है, इसलिए आंसर यहाँ पे जो आपका होगा वो क्या होगा? Option C. आइए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने है वो nutrition in plant and animal से आया हुआ है। यहाँ पे न्यूट्रिशन के सर्टेन एक फ्लो चार्ट दिए गए हैं, इसमें भी कुछ क्लूज दी गई हैं, उसके बिहाफ पे हमें यहाँ पे मिसिंग चीज़ों को पता करना है। अब न्यूट्रिशन इन प्लांट जो होता है वो दो तरीके का होता है, एक हेट्रोट्रॉफिक जो आपके सामने दिख रहा है, दूसरा मिसिंग है। तो जाहिर सी बात है कि एक हेट्रोट्रॉफिक है तो दूसरा आपका क्या होगा? ऑटोट्रॉफिक। तो इसे मैं आपके हेल्प के लिए यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ऑटोट्रॉफिक।
ठीक है, अब ऑटोट्रॉफिक है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे क्लू क्या मिल गया हमें उसका, उस, इस चीज़ को प्रूव करने के लिए ग्रीन प्लांट। अगर ये ग्रीन प्लांट ना दे रहे होते तब हम यहाँ पे क्या होते, कंफ्यूज हो रहे होते, या फिर कुछ और चीज़ हमें खोजना पड़ता है कि ऐसा कुछ और भी प्लांट में न्यूट्रिशन मिलता है या नहीं मिलता है। ठीक है, तो ग्रीन प्लांट इस चीज़ को कंफर्म करता है कि यहाँ पे जो मिसिंग न्यूट्रिशन है वो कौन सा है, ऑटोट्रॉफिक है। अब ग्रीन प्लांट है, अब यहाँ पे मिसिंग प्लांट जो है इसका एग्जाम्पल वो क्यू है। अब यहाँ से ऑप्शन पी के लिए, ऑप्शन मिसिंग पी के लिए option A B C and D से हम कौन सा क्यू हो सकता है वो लेंगे। तो यहाँ पे ऑटोट्रॉफिक तो सारे हैं, ठीक है, तो सबसे बड़ा कंफ्यूजन जो था वो तो ख़त्म हो गया, मगर यहाँ पे कंफ्यूजन है कि सब के सब ऑटोट्रॉफिक हैं। इनमें से कौन सा ऐसा प्लांट है जो प्रॉपर मेरा क्या होगा, ग्रीन प्लांट की कैटेगरी में आता है। निपेंथिस नहीं है, डॉडर नहीं है, फेनुग्रिक है, सनड्यू नहीं है, तो इनको इनको रिजेक्ट कीजिए। अब हमारा पूरा पूरा फोकस किस पे होना चाहिए, ऑप्शन सी पे। क्यों? क्योंकि ये ऐसे ही रिजेक्ट हो गए हैं तीनों के तीनों आसानी से। अब ये कहता है देखो हेटेरोट्रॉफिक प्लांट, हेटेरोट्रॉफिक प्लांट की जो कैटेगरी है उनमें पहला होता है पैरासिटिक, दूसरा होता है इंसेक्टिवोरस और तीसरा क्या है, आर है। तो जाहिर सी बात है उसका एग्जाम्पल देखो क्लू के फॉर्म में दिया गया है आपको फिल करने के लिए, लाइकेंस। तो लाइकेंस का जो एग्जाम्पल है वो सिम्बायोटिक का एग्जाम्पल है, सिम्बायो सिम्बायोसिस का एग्जाम्पल है, सिम्बायोटिक प्लांट होगा ये, ठीक है, सिम्बायोटिक एसोसिएशन को शो कर रहा है, इसलिए आर जो होगा, अब देखिए यहाँ पे सिम्बायोटिक एसोसिएशन आपको आर के तौर पे यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, तो ये भी फुलफिल हो गया। अब आइए टी के लिए इंसेक्टिवोरस प्लांट, साथ ही साथ टी है, उसका प्रॉपर एग्जाम्पल मिसल्टो है, ठीक है, मिसल्टो भी आपका सही है, ये रहा आपका मिसल्टो। साथ ही साथ पैरासिटिक प्लांट का यहाँ पे प्रॉपर एग्जाम्पल डाइनिया होता है, ठीक है, तो डाइनिया इसका प्रॉपर एग्जाम्पल है, इस चीज़ को भी अपने जहन में बैठा लें प्लीज़। सो ऑप्शन सी जो है आपका सही होगा, बाकी option A B and D are rejected. आपको पता है कि क्यों इस चीज़ को रिजेक्ट किया है, हमने बहुत अच्छे से आपको यहाँ पे चीज़ें क्लियर कर दी हैं, ठीक है। अभी तक अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में इस चीज़ को वहाँ पे मेंशन करें, हम इस चीज़ को हल करने के लिए आपके सामने फिर से हाजिर होंगे, ठीक है। आगे बात करें natural resources and the conservation से, ये क्वेश्चन आता है कि Saurashtra part of part of Gujarat, ठीक है, वहाँ पे क्या हो गया, वहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा किल्लत, वहाँ पे डिफिशियंसी स्कार्सिटी आने लगी, ठीक है, हॉस्टाइल क्लाइमेट हो गया क्योंकि वहाँ पे पानी नहीं मिल रहा था, रॉकी लैंड है और वाटर अवेलेबिलिटी नहीं था, तो बहुत तरह के प्रॉब्लम वहाँ पे क्रिएट हो रहे थे। वहाँ पर एक वहाँ पर एक आ, एक्टिविस्ट, बेसिकली उन्हें एक्टिविस्ट बोलेंगे। उन, उन्होंने वहाँ के लोकल पीपल्स को क्या कहा, एक टेक्निक सिखाई that is rain water harvesting, और वहाँ पे फिर पानी का जो स्कार्सिटी का जो प्रॉब्लम हो रहा था उस चीज़ से उन्हें क्या हो गया, उन्हें रिलीफ मिल गया। अब ये चार नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन थे वो एक्टिविस्ट, वो जरा हम जान लें। तो बेसिकली श्यामजी, श्यामजी भाई जे अंतला जो थे वो ये वही एक्टिविस्ट थे जिन्होंने इस चीज़ को यहाँ पे रेन वाटर हार्वेस्टिंग टीच करना शुरू किया था सौराष्ट्र के रीजन में। So option B is the correct answer for this question. Next बात करें रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म से। रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म में ये क्वेश्चन है दिया हुआ, चार स्टेटमेंट है, इनमें से कुछ स्टेटमेंट आपके सही हैं, कुछ इसमें से फॉल्स हैं। तो कौन से ऐसे स्टेटमेंट हैं जो ट्रू हैं और कौन ऐसे हैं जो फॉल्स हैं, जरा आइए देखते हैं। ये कहता है in earthworm air enter the body through spiracles, ये बात गलत है। स्पाइरेकल्स के थ्रू अर्थवॉर्म में एयर इंटर नहीं करता है, ठीक है। मॉइस्ट स्किन के थ्रू वो क्या करता है, रिस्पायर करता है। सो ये स्टेटमेंट आपका गलत है। During heavy exercises, so this will be the false. अब देखिए यहाँ पे कौन-कौन से ऐसे ऑप्शन हैं जिनमें फर्स्ट ही फॉल्स है, वो आपका ए है और सी है। तो बी को रिजेक्ट कीजिए, डी को रिजेक्ट कीजिए, बाकी को भूल जाइए, सिर्फ ए एंड सी पे अभी हम अपना फोकस अटेंड देंगे। During heavy exercises we get cramp in the leg due to accumulation of lactic acid, ये बात तो बिल्कुल सही है, ये ट्रू है। अब देखिए सेकंड, क्या सेकंड ए में ट्रू है, क्या सी में फॉल्स है या ट्रू है? फॉल्स है, तो इसलिए अब सी भी यहाँ पे ख़त्म, ए हमारा प्रबल दावेदार बनता जा रहा है, ठीक है। Option number third, at rest the normal breathing rate in an average adult person is 12 से 18 टाइम्स पर मिनट, ये भी बात सही है, तो this statement is also true. ये देखिए ये भी ट्रू है। During exhalation the ribs move downward, ये देखिए सांस लिया तो रिब ऊपर, सांस छोड़ा तो रिब हमारा नीचे, बिल्कुल सही बात है, तो ये भी ट्रू। तो option A is the correct answer for your question. Next question, nutrition in plant and animal से फिर से एक क्वेश्चन आता है। यहाँ पे चार कैटेगरी दे दी गई है, इनके सोर्स दिए गए हैं। अब ये पी है, पी में क्या है, मीट, पल्सेस, एग्स, ये सारे के सारे क्या हैं, सोर्सेज ऑफ प्रोटीन है, sources of protein. Similarly butter, ghee, margarine, ये सोर्सेज और कैटेगरी ऑफ फैट है, ठीक है। ब्रेड, बिस्किट, पोटैटो, ये सारे के सारे कार्ब्स हैं, ठीक है। आंवला, टोमेटो, ऑरेंज, ये सारे के सारे sources of vitamins and minerals हैं।
ठीक है, अब ये कहता है select the correct statement regarding them. अब यहाँ पे ये कहता है कि deficiency of P causes goitre in children. बेटा याद रखना, गोइटर की जो डिफिशियंसी होती है, सॉरी गोइटर जो होता है वो एक एलिमेंट के डिफिशियंसी से होता है, और वो डिफिशियंसी जो होती है वो आयोडीन डिफिशियंसी की वजह से होता है। आयोडीन डिफिशियंसी इसमें होता क्या है कि इंसान अगर आयोडीन अपने डाइट में ना ले तो ये जो थायराइड वाला जो पोर्शन है, ठीक है, गर्दन में गले, गले में जो आपके थायराइड और पैराथायराइड वाला जो पोर्शन है, इसमें क्या हो जाता है, स्वेलिंग आ जाती है। वो स्वेलिंग बेसिकली आयोडीन के डिफिशियंसी से होता है, ना कि पी कि हम प्रोटीन, प्रोटीन के डिफिशियंसी अगर होंगे तो हमें गोइटर नहीं होगा। कुछ और बीमारी हो सकती है बट गोइटर तो नहीं होगा। So statement A is rejected. Amongst P Q R S, 1 gram of R produces the maximum energy. So यहाँ पे देखिए R is the source of carbohydrate, और हमें पता है न्यूट्रिशन के हिसाब से अगर हम बात करें 1 ग्राम अगर हम कार्ब लेंगे तो उसका दोगुना हमें फैट हमें ब्रेक डाउन करने के बाद मिल सकता है। ठीक है, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो एनर्जी प्रोवाइड करने का जो सोर्स है वो आपका फैट है, ना कि कार्बोहाइड्रेट है, इसलिए हम इसको भी रिजेक्ट करेंगे। ठीक है, सबसे हाईएस्ट फैट कैलोरी जो बर्न आउट करने के बाद मिलता है वो फैट से, उसके बाद प्रोटीन से, फिर सबसे लीस्ट जो मिलता है कार्बोहाइड्रेट से। ठीक है, अब ये कहता है excess of S get stored in body cell and is used for production of energy whenever required. ये फीचर जो है ये वो फीचर आपका क्यू का है। ठीक है, because Q is the source of fat and fat का ये सारा फीचर है, ना कि एस का है। और एस जो एस की जो कैटेगरी है वो विटामिन्स की है, और बेसिकली इनसे जो विटामिन्स मिलते हैं हमें वो विटामिन सी मिलता है। ये सारे के सारे सोर्सेज ऑफ विटामिन सी हैं and vitamin C is water soluble, याद रखना है दिस इज वाटर सॉल्युबल। तो इनको डेली इंटेक लेना पड़ता है, ये हमारी बॉडी में can not store, body can not store in body, can't store in body. आई बात समझ में? ये यूरिन से पास आउट हो जाते हैं, तो हमें हमेशा चाहिए होते हैं, हर दिन चाहिए होते हैं, इनके मिनिमम वैल्यू हमें चाहिए ही चाहिए। ठीक है, सो इस तरीके से आपका ऑप्शन सी भी रिजेक्ट होता है। अब ऑप्शन डी देखें क्या ये सही है और क्यों, किस वजह से सही है। Deficiency of S lead to a disease in which gum swells up and bleed. तो ये जो, ये जो सिम्टम है वो स्कर्वी में मिलता है, और स्कर्वी एक ऐसा बीमारी है जो विटामिन सी के डिफिशियंसी से होता है। ठीक है, तो option D is correct for this question.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, transportation in plants and animal. ठीक है, यहाँ पे हमें इनकरेक्ट मैच करना है in terms of their excretory mechanism. ठीक है, कौन ऑर्गेनिज्म क्या वेस्ट मटेरियल एक्सक्रीट करता है उसके बिहाफ पे ये सारे एग्जाम्पल कैटेगराइज किए गए हैं। अब ये कहता है कि अगर एनिमल अमोनिया एक्सक्रीट कर रहा है तो अमोनो, अमोनोटेलिक होगा, अमोनोटेलिज्म शो होगा उसमें। और उसके एग्जाम्पल दिए गए हैं आपको, स्पॉन्जेस होते हैं, हाइड्रा होते हैं, कार्टिलेजिनस फिश नहीं होती है, लीच एंड क्रोकोडाइल होते हैं। अब देखिए क्यों, क्योंकि अमोनोटेलिक में यहाँ पे कार्टिलेजिनस फिश के जगह पे बोनी फिश होती है। ठीक है, यूरियोटेलिज्म में frog, toad, urea, urea excrete करने वाले frog, toad, bony fish, turtle, ये सब के सब गलत हैं। यूरिया एक्सक्रीट करने के लिए बोनी फिश नहीं होती। बोनी फिश में आपको जो होता है अभी हमने आपको बताया अमोनोटेलिज्म। अब बात आती है यूरिकोटेलिज्म में cockroach, pigeon, beetle, lizard and snake, ये सब के सब यूरिक एसिड सिक्रीट करते हैं, ये बात सही है। So option third is correct, option category one and two is incorrect. तो यहाँ पे जो आंसर हमारा जाएगा वो ऑप्शन ए होगा, that is one and two only. So incorrect match कौन हो गया आपका, वन एंड टू। अब आपको कल, कल को कभी भी कंफ्यूजन हो कि कौन से फिश अमोनोटेलिक है, कौन से फिश यूरियोटेलिक है, तो प्लीज इस निमोनिक को याद रखिएगा, क्यूबा। ठीक है, क्यूबा एक कंट्री भी है, उसके बिहाफ पे आप याद रख सकते हैं। Cartilaginous fish ureotelic, bony fish ammonotelic. ठीक है, सो इस तरीके से ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे एक पिक्चर दिया गया है आपको। ठीक है, ये एक पिक्चर है और इसमें पूछा जा रहा है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में इसको यूज करते हैं एज एन एपरेटस और किस चीज़ के लिए करते हैं, किसके किस किसके लिए करते हैं बेसिकली। सो ये जो है आपका, ये एक यार्न है। ठीक है, इस इसका नाम क्या है, यार्न है, और इसको फाइबर में वीविंग के लिए यूज करते हैं। तो option B is the correct answer for this question. Next question fibre to fabric से फिर से है। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दे दिया गया है और इसमें से कुछ सिर्फ और सिर्फ वो दो फिल इन द ब्लैंक्स हमें यूज करने हैं जो करेक्टली फिल कर रहे हैं। तो ऑप्शन एक से ही स्टार्ट करते हैं, क्या सेकंड के लिए कोल्ड एंड वीव्ड होगा, तो उसके लिए पहले हम देख लें। ये कहता है the cotton plant is grown in dash soil, तो ये ब्लैक सॉइल में ग्रो करता है। याद रखिएगा, black soil is the best soil in which cotton can be grown, ठीक है, यहाँ पे इनकी फार्मिंग की जा सकती है और ये वार्म क्लाइमेट में होता है, ना कि कोल्ड क्लाइमेट में होता है। सो सेकंड के लिए कोल्ड तो होगा नहीं, वार्म होगा, इसलिए ऑप्शन ए को आप कट कर दीजिए, ठीक है। Its fibre are then separated from the seed by the process of dash, ठीक है। The fibres are then made into yarn by the process of dash. तो ये जो होते हैं वो जिनिंग के थ्रू की जाती है, ठीक है। So the its fibre are then separated from seeds by the process of ginning, इस प्रोसेस को बोलते हैं जिनिंग, ठीक है। The fibres are then made, made into yarn by the process of weaving, knitting, ठीक है। The yarn is dyed, ये डाइड किया जाता है into beautiful colour and then dash is dash to get cotton fabric. तो ये वीविंग होता है, स्पिन, स्पिनिंग करते हैं इसमें, ठीक है, और ये आपका निटिंग होगा, ठीक है। तो उसके बिहाफ पे हमें ऑप्शन सी जो है वो अप्रोप्रिएट मिल रहा है, बाकी के बाकी जो है आपको वो क्या है, रिजेक्ट करो ए बी एंड डी को, ठीक है। So option C is the correct answer given here. क्यों? क्योंकि ब्लैक सॉइल में ये ग्रो करता है और यहाँ पे जिनिंग प्रोसेस इन्वॉल्व है। तो ऑप्शन सी के ही जो दो फिल इन द ब्लैंक्स के जो फिल हैं वो अप्रोप्रिएटली फिट हो रहे हैं, बाकी सारे के सारे गलत यहाँ पे कहीं पे भी इनअप्रोप्रिएटली फिट नहीं हो पा रहे हैं, ठीक है। तो option C is the correct answer. चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में कुछ प्रोसेसेस यहाँ पे दिखाए गए हैं आपको, और वो नेक्स्ट प्रोसेसेस जो हैं प्रोसेस वन, टू, थ्री एंड फोर के टर्म में दिए गए हैं। बट आगे बढ़ने से पहले हम क्या करें, इन सारे प्रोसेसेस के को जान लें कि कौन सा प्रोसेस क्या शो कर रहा है, तो हमारे लिए आंसर निकालना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा रादर देन कि इसमें हम कंफ्यूज होके सारे आंसर को गलत कर दें, ठीक है। ये देखिए, इस प्लांट से, इस प्लांट से प्रोसेस वन होकर के इधर आउटर एनवायरनमेंट में जा रहा है, दैट इज प्लांट लीफ से अगर ये चीज़ बाहर की तरफ निकल रही है तो कहीं ना कहीं ये वाटर वेपर निकल रहा है, और पानी वाटर वेपर के फॉर्म में अगर प्लांट से निकले तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं process one is called transpiration, ठीक है, दिस इज कॉल्ड ट्रांसपीरेशन, ठीक। सिमिलरली प्रोसेस टू, प्रोसेस टू में ये एक वाटर रिजर्वायर यहाँ पे है, ठीक है, ये वाटर रिजर्वायर है और वाटर रिजर्वायर से आपका आउटर इन्वायरमेंट में चीज़ें जा रही हैं, ठीक है। ये outer environment that is atmosphere है। एटमॉस्फेयर में जब वाटर रिजर्वायर से पानी ट्रांसफर होता है, इस प्रोसेस को बेटा हम बोलते हैं इवेपोरेशन।
इवेपोरेशन, ठीक है। सिमिलरली प्रोसेस थ्री में क्या है, ये आपका एक्स, ये सब के सब एक्स में कन्वर्ट हो गए, तो ये क्या है, ये वाटर एक्स जो है आपका वाटर वेपर है। वाटर वेपर प्रोसेस थ्री के थ्रू वाई में कन्वर्ट हो रहा है, ठीक। तो प्रोसेस थ्री कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, ये कंडेंसेशन होगा, और ये कंडेंसेशन के जरिए आपका वाई में कन्वर्ट हो रहा है। वाई जो होगा वो आपका क्या होगा, क्लाउड होगा, ठीक है, ये आपका क्लाउड होगा। एंड प्रोसेस फोर के थ्रू ये क्या हो रहा है, फिर से वापस यहाँ पे चला आ रहा है जमीन पे। तो ये प्रोसेस फोर जो है आपका, ये है आपका बेसिकली ये है प्रोसेस फोर प्रेसिपिटेशन है। प्रोसेस फोर इज प्रेसिपिटेशन, ठीक है। और प्रेसिपिटेशन के बाद ये जो पानी है वो फिर से वापस जमीन में चली जा रही है प्रोसेस फाइव के थ्रू। तो process five is infiltration, this is called infiltration, ठीक है। अब जरा हम ऑप्शन पे अब जरा ध्यान दें, ऑप्शन क्या क्या बोलता है। ये कहता है कि deforestation will deaccelerate the process five. Process five infiltration है। इनफिल्ट्रेशन ये तब हो सकता था जब यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स होंगे, उनके रूट क्या करेंगे उस चीज़ को, वो, उस इन प्लांट्स के रूट क्या करेंगे, ज़मीन के जो सॉइल्स हैं उनको बाइंड करके रखेंगे, तो पानी की होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी वहाँ पे ज़मीन में। तो जिससे क्या होगा, इनफिल्ट्रेशन प्रोसेस आपका तेज़ हो जाएगा। मगर अगर डिफॉरेस्टेशन हो रहा है इस एनवायरनमेंट में तो जाहिर सी बात है कि आपका डीएक्सेलरेट होगा ये process five. So this statement is correct. यहाँ पे हमें इनकरेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है इन पांच प्रोसेसेस में के रिगार्डिंग, ठीक है। अब ये कहता है process one occur at high rate in rain forest. Process one, process one is transpiration, और ट्रांसपिरेशन जो है वो high rate in rain forest and is absent in desert, ये बात गलत है। Whereas process three is involve in melting of ice, ये है आपका प्रोसेस थ्री कंडेंसेशन। कंडेंसेशन कभी भी वाटर आइस मेल्टिंग में इन्वॉल्व नहीं होता है, रादर वो क्या करता है, वाटर वेपर को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करने में यूज किया जाता है, ठीक है। सो स्टेटमेंट टू तो बिल्कुल ही गलत है। थर्ड स्टेटमेंट की बात करें, the physical state of water at X is gaseous, the physical state of water at gas is at X is gaseous, सही बात है, वाटर वेपर है ये, ठीक। And that of Y is liquid, ये रहा आपका Y and Y is liquid. मैंने पहले ही बताया था क्लाउड, क्लाउड के फॉर्म में जैसे ही कन्वर्ट हुआ तो वहां पे लिक्विड होगा। Process two is involve Process 2 is involve in drying, drying of wet clothes and sometime increase in process 4 causes flood. ये भी बात सही है, आप पानी, आप कपड़ों को सुखा रहे हो तो उससे इवेपोरेशन होगा, वो भी इन्वॉल्व होता है प्रोसेस 2 में। साथ ही साथ प्रेसिपिटेशन आपका बहुत ज़्यादा हो गया तो वहाँ पे फ्लड का कंडीशन क्रिएट हो जाता है। तो option D is also correct, so only and only option B is incorrect, so answer will be the option B. Next बात करें हम यहाँ पे, यहाँ पे आपके एक चार्ट दी गई है और इसमें क्या है, ऑर्गेनिज्म के रेस्पिरेटरी ऑर्गन के नाम छिपा दिए गए हैं, उन्हें हमें फाइंड करना है इनके, इनके मदद से। ठीक है, तो यहाँ पे ज़रा हम पहले एक काम करें, इस, इसका हेल्प ले लें, इस क्लू का हेल्प ले लें। ये कहता है the air tubes of insect, insect में जो एयर ट्यूब होता है उसका नाम क्या होता है, वो होता है आपका ट्रैकिया। ये जो होती है उसे हम कहते हैं ट्रैकिया। ठीक है, तो ट्रैकिया यहाँ पे कहीं पे दिख रहा है, बिल्कुल दिख रहा है, ये है आपका ट्रैकिया, ये है हमारा ट्रैकिया। ठीक है, second skeletal structure which protect the lung, वो होता है रिबकेज। ये होती है रिबकेज। क्या रिबकेज यहाँ पे हमें दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, सो इसको यहाँ पे अभी छोड़ देते हैं। ठीक है, the opening through which human inhale air, ये है हमारा लंग्स ओपनिंग। अगर स्ट्रक्चर होता तो लंग्स होता, बिल्कुल सही, मगर यहाँ पे ओपनिंग की बात की गई तो ये नोस्ट्रिल होगा। ठीक है, ये है नोस्ट्रिल, ये दो ओपनिंग जिसके थ्रू हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, नोस्ट्रिल। ठीक है, small opening on the side of the body of an insect, spiracles. ठीक है, इस, इस, इसे हम क्या बोलते हैं, स्पाइरेकल्स। ठीक है, साथ ही साथ a flap like structure that cover the glottis at the time of swallowing in swallowing in human is epiglottis. इस स्ट्रक्चर का नाम है एपिग्लॉटिस। ठीक, respiratory organ of fish, this is gill. अब हम देख, देखना चाहेंगे रिबकेज यहाँ पे मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। साथ ही साथ नोस्ट्रिल को अगर हम देखें थर्ड स्टेटमेंट के लिए, वो भी नहीं दिख रहा है हमें। ठीक है, एपिग्लॉटिस भी यहाँ से गायब है, स्पाइरिकल भी यहाँ से एब्सेंट है, गिल हमें दिख रहा है और वो गिल जो है ये कहाँ पे है, ये रहा।
ठीक है। सो इस तरीके से अब ऑप्शन पे हम आते हैं। यहाँ पे कौन-कौन से स्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं, क्या 1 एंड 6 ओनली, ये रहा हमारा 1 और ये रहा हमारा 6, ये 1 एंड 6, ये तो हमें मिल रहा है। देखो ट्रैकिया एंड गिल दो ही मिले, क्या 2 मिला? नहीं मिला। क्या 5 एंड 6 मिले? सिर्फ 6 मिला, 5 तो नहीं मिला, तो ऑप्शन बी भी रिजेक्ट कर दो। क्या 3 मिला, 4 मिला? नहीं मिला। क्या 4 एंड 5 हमें ऑब्टेन हुई? नहीं हुई। तो option A is the correct answer for this question. Next question, next question आपका फाइबर टू फैब्रिक चैप्टर से आता है। इसमें दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और उसके अकॉर्डिंगली हमें बताना है क्या ये स्टेटमेंट सही है, क्या अगर सही है तो क्या ये सेकंड स्टेटमेंट को सही एक्सप्लेन कर रहा है, क्या अगर दोनों सही हैं तो क्या ये एक दूसरे को सही से एक्सप्लेन कर रहे हैं, क्या ये दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो स्टेटमेंट 1 कहता है कि animal fibres are mainly made of cellulose. Animal fibre are mainly made up of cellulose, ये स्टेटमेंट गलत होगा। ये प्लांट फाइबर की अगर बात करते तो वो कुछ सही होता। Complex component of animals body, animals body का एनिमल में जो रिजर्वायर है वो क्या है, ग्लाइकोजन होता है, ना कि सेलुलोज होता है। Cellulose is found in plant, ठीक है, cellulose is found in plant. तो ये स्टेटमेंट इस वजह से गलत हो गया। So statement 1 is false. Statement number 2 पे आते हैं। Sheep and goat are the only wool yielding animal of the world. जी नहीं, बिल्कुल गलत बात है। शिप एंड गोट ही सिर्फ नहीं है, रैबिट भी यूज किए जाते हैं, कैमल से भी हम वूल ऑब्टेन करते हैं। इसके अकॉर्डिंग स्टेटमेंट 1 भी गलत, स्टेटमेंट 2 भी गलत। सो हमारा आंसर जो जाएगा वो कौन क्या जाएगा, statement number B, that is both statement 1 and statement 2 are false. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है, so next question is asked from chapter natural resources and their conservation. यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है जिसमें टाइप ऑफ सॉइल को यूज किया गया है। यहाँ पे टाइप ऑफ सॉइल डिस्क्राइब किया गया है। दूसरे में इसका वेट लिया गया, ओरिजिनल वेट, ड्राई वेट लिया गया, ठीक है। तीसरा आपका है weight of soil sample after pouring water. इसमें क्या किया गया, पानी इसमें डिप की गई और उसके बाद इसका वेट नोट किया गया। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि पी में पानी का जो डिफरेंस है, वेट का जो डिफरेंस आ रहा है पानी एम्बेड करने के बाद, वो हमें 10 ग्राम का दिखा। 10 ग्राम का डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
सिमिलरली क्यू में, क्यू सॉइल में हमें यहाँ पे 50 ग्राम का डिफरेंस देखने को मिला, 50 ग्राम, और आर में जो है वो यही चीज़ 20 ग्राम का हमें डिफरेंस देखने को मिलता है। अब ये पूछता है कि इनमें से कौन सा ऐसा सॉइल है जो हमें स्टैचू बनाने के लिए यूज़ करना चाहिए, क्या वो ज़्यादा प्रेफरेबल हो सकते हैं स्टैचू बनाने के लिए। स्टैचू बनाने के लिए जाहिर सी बात है कि आपको वैसे सॉइल यूज़ करने होंगे जिसमें रिजिडिटी आपको आसानी से मिल सके, और रिजिडिटी मिलने के लिए उसके अंदर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो। ठीक है, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे क्यू जो है उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबसे ज़्यादा है, इसलिए हम यहाँ पे ऑप्शन बी को यूज़ करेंगे, ना कि ऑप्शन पी। क्या both P and Q use कर सकते हैं हम? पी एंड क्यू तो नहीं होगा, अगर क्यू एंड आर भी लेते तो कुछ हद तक हो सकता था, पी एंड आर दिया हुआ है इसलिए डी भी नहीं होगा। So A, C and P is rejected. So answer will be option B, that is Q. Next question, next question जो है हमारा अचीवर सेक्शन से है। अचीवर सेक्शन मेरे भाई याद रखना, ध्यान रखना इस चीज़ का, इस यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन होता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन बहुत ही टफ होते हैं, थोड़े से माइंड ट्विस्टिंग से होते हैं, बट काफ़ी आसान से होते हैं। इसमें माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स छिपे हुए होते हैं, उन डिटेल्स को अगर आप पकड़ लिए तो आपका solution आपके सामने प्रॉपर तरीके से दिख जाएगा कि हाँ हमारा यही solution होगा ही होगा। ठीक है, सो बात करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन यहाँ पे एक ग्राफ दे दिया गया, किस चीज़ का दिया गया है थोड़ा देख लें यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ के। तो ये कहता है कि refer to the given graph and identify X Y and Z. ठीक है, यहाँ पे एक्स एक्सिस जो है आपका हैबिटेट शो कर रहा है और वाई एक्सिस टेम्परेचर को शो कर रहा है। अब इसके हिसाब से अगर इसका इंटरसेप्ट देखें हम, ठीक है, एक्स एक्सिस का जो इंटरसेप्ट हमें देखने को मिल रहा है वो कहीं ना कहीं 25 डिग्री से ऊपर देखने को मिल रहा है। ठीक है, बट 50 डिग्री के अंदर है। ओके, सो कहीं ना कहीं ये जो रीजन है आपका वो कैसा हैबिटेट होगा, वो ट्रॉपिकल होगा। ये क्या होगा, ट्रॉपिकल होगा। सिमिलरली वाई का अगर इंटरसेप्ट यहाँ देख रहे हैं हम तो ये कहीं ना कहीं माइनस पच्चीस के आसपास है, तो ये जो हैबिटेट है वो कैसा है, पोलर हैबिटेट होगा। ठीक, जेड का हम देख रहे हैं ये कहीं ना कहीं 50 और उससे ऊपर भी जाने के लिए तैयार है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं आपका डेजर्ट एनवायरनमेंट है, हॉट डेजर्ट है, ना कि कोल्ड डेजर्ट। यहाँ पर प्लीज ध्यान रखिएगा ये हॉट डेजर्ट है। ठीक, अब ये हमारे पास तीन हैबिटेट तो मिल गए, अब उस हैबिटेट में क्या कौन से ऑर्गेनिज्म मिल सकते हैं अब जरा हम देख लें। क्या एक्स न्यूमेटोफोर हो सकता है? क्या एक्स न्यूमेटोफोर हो सकता है? यहाँ पे इनकरेक्ट मैच फाइंड आउट करना है इस हैबिटेट के हिसाब से। न्यूमेटोफोर आपको ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में कभी नहीं मिलेंगे, ये स्वैम्प में मिलते हैं, ठीक है, सलाइन और मार्श, मार्शी इलाके में मिलते हैं न्यूमेटोफोर, ना कि ट्रॉपिकल में। सो ये गलत है, ठीक, ये गलत है। एस्टिवेशन, एस्टिवेशन जो होता है वो वाई जोन में नहीं होता है, वहाँ पे हाइबरनेशन होता है, ये हॉट क्लाइमेट में होता है ना कि कोल्ड एनवायरनमेंट, तो ये भी गलत होगा। Blubber, blubber is found in the organism living in polar region to insulate themselves against cold, ठीक है। और जेड जो है हमारा वो है हॉट डेजर्ट, यहाँ पे ब्लबर का मिलना इसके लिए और जानलेवा होगा, इसलिए blubber is also rejected. Startling coloration, startling coloration होता है क्योंकि ट्रॉपिकल इलाके में आसानी से हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिज्म बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है, तो ये तो सही होगा। ठीक, subcutaneous fat in polar region, ये काफ़ी आसानी से मिलता है। लार्ज ईयर, डेजर्ट एनवायरनमेंट में जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, एनिमल्स हैं, उनमें आपको लार्ज ईयर मैमल्स के केस में खास करके आपको देखने को मिलेगा, ताकि वो अपने बॉडी को हीट से बचा सकें, खुद को वेंटिलेट कर सकें, खुद को कोल्ड रख सकें, ठीक है। कैमोफ्लाज ये भी होता है, हाइबरनेशन कोल्ड एनवायरनमेंट में आपको बताया मैंने होता है। कंसंट्रेटेड यूरिन होती है, ये अडेप्टेशन है ताकि ये अपने आप को बचा के रख सकें इस हॉट डेजर्ट एनवायरनमेंट में। मिमिक्री ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट में होती है। सबक्यूटेनियस फैट फिर से देखिए होता है। नोक्टर्नल एनिमल्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलते हैं, क्यों? क्योंकि पूरे दिन गर्मी होती है, जहाँ वो बाहर निकले, ठीक है, तो मालूम होगा कि वो, अ, वाटर डिहाइड्रेशन से मर जाएंगे। समझ में आ रही है बात? वाटर डिहाइड्रेशन से मर जाएंगे तो अपने आप को बचाने के लिए क्या करते हैं, रात में वहाँ निकलते हैं और उसके बाद फीड करते हैं दूस-, एक दूसरे के और एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म को, तो ये होता है। इसलिए ऑप्शन ए जो है यहाँ पे इनकरेक्ट मैच है और हमारा आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन ए। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट दिया गया है, एक सेटअप है। इस सेटअप में क्या किया जा रहा है, एक साइड से, एक साइड से एयर को पंप किया गया और दूसरे साइड से दूसरे ट्यूब में भी एयर को पंप किया गया और इधर से उस एयर को क्या कर रहे हैं, इनहेल कर रहे हैं। इस, इस, इस टेस्ट ट्यूब, इस test tube A and B से जो गैस निकल रही है उसे क्या कर रहे हैं यहाँ पे हम इनहेल करा रहे हैं, राइट। सिमिलरली सिमिलरली सेटअप बी में क्या किया गया है, दूसरे सेटअप में इसमें भी सेम लाइम वाटर को रखा गया और एक तरफ से गैस को पास कराया गया, दूसरी तरफ से भी गैस को पास कराया गया और क्लिप वाई को खोल दिया गया यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे एयर को एक्सहेल कर रहे हैं। यहाँ पे आपका क्लिप एक्स जो था वो ओपन किया गया, साथ ही साथ यहाँ पे क्लिप वाई को खोल बंद किया गया था, यहाँ पे क्लिप एक्स को खोल बंद किया गया और क्लिप वाई को खोल दिया गया। मतलब पहला कंडीशन का जस्ट रिवर्स इधर यहाँ पे कंडीशन को सेटअप किया गया, यहाँ पे इनहेल कर रहे थे और यहाँ पे एक्सहेल कर रहे थे। अब ये पूछता है कि इनमें से क्या एक्टिविटी पॉसिबल है, यहाँ पे कौन सी एक्टिविटी यहाँ पे ज़्यादा पॉसिबल या फेवरेबल हो सकती है। तो ये कहता है कि lime water turn more milky in test tube A. क्या ए में इनहेलेशन जब कर रहे हैं हम तो क्या पॉसिबल है कि यहाँ पे लाइम वाटर मिल्की और ज़्यादा होगा? नहीं होगा, क्योंकि लाइम वाटर, लाइम वाटर जो होता है, लाइम वाटर मिल्की और मोर मिल्की कंडीशन तब अटेंड करता है जब मोर कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगा उसको, ठीक है। तो यहाँ पर तो इनहेल कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या कर रहे होंगे, निकाल दे रहे होंगे इस इन्वायरमेंट से। तो यहाँ पे मिल्की होने का कंडीशन होगा ही नहीं, बहुत कम होगा, होगा हुआ अगर हुआ भी तो। Lime water turns more milky in test tube B, बात सही है। टेस्ट ट्यूब बी, बी में जो होगा वो वहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा होगा। क्यों? क्योंकि इस कंडीशन में हम एक्सहेल कर रहे हैं और इस कंडीशन इनहेल कर रहे हैं, मगर क्लिप वाई आपका पहले कंडीशन में भी क्लोज था और यहाँ पे क्लिप वाई में जब एक्सहेल कर रहे हैं तो क्लिप वाई खोल दिया जा रहा है सेकंड सेटअप में। तो यहाँ पे सी ओ टू की कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, सी ओ टू की कंसंट्रेशन यहाँ भी ज़्यादा है और यहाँ भी ज़्यादा है। तो जाहिर सी बात है कि आपका सेटअप बी या टेस्ट ट्यूब बी में हमें ज़्यादा से ज़्यादा मिल्कीनेस देखने को मिलेगा, ठीक है। Lime water turn milky equal in test tube A and B, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। Lime water does not turn milky at all in both the test tube A and B, ये अपने आप में गलत स्टेटमेंट है। सो, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन बी इसका सही कंडीशन डिनोट कर रहा है। So option B is the correct answer for our question. Next question है फाइबर टू फैब्रिक। इसमें एक पैराग्राफ दिया गया है, इस पैराग्राफ के बेस पे कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, स्टेटमेंट दिए गए हैं आपको, उसमें से करेक्ट स्टेटमेंट फाइंड आउट करना है हमें, ठीक है। आइए, ये कहता है कि wool is obtained from fleece of certain animal, ठीक है, उनके, अ, चमड़े के ऊपर जो लेयर होती है उससे निकालते हैं। Angora wool is obtained from Angora rabbit, सही बात है। It is much warmer and lighter than other wool, ये भी बात सही है। Mohair wool is obtained from Angora goat, ये गलत है, अंगोरा गोट से अंगोरा ही ऑब्टेन करते हैं। Cashmere is obtained from yak and is common in Kashmir. Llama, सही है। Llama, alpaca and vicuna are member of camel family that yield extremely fine and expensive wool. Select the correct option regarding this. तो ये कहता है lighter should be replaced with the heavier whereas vicuna should be replaced with nali. नली एक प्रजाति है, किसकी है? वो है आपके शिप की, ठीक है। तो ये कहता है कि lighter should be replaced with heavier, angora wool के जगह पे हम हेवियर वूल को यूज़ करना शुरू कर दें, मगर ऐसा नहीं है कि हेवियर वूल आप लेंगे तो उससे आपको ज़्यादा गर्मी होगी लाइटर के मुकाबले, उसकी क्वालिटी पर डिपेंड करता है वार्मथ, ठीक है। तो वार्मथ के लिए यहाँ पे लाइटर सही है। The position of goat and rabbit should not be interchange. Positions of the goat and rabbit should not be interchange. Yak should not be replaced as it is correctly mentioned, whereas Kashmir should be replaced with Himachal Pradesh. गलत, ये स्टेटमेंट गलत है। Camel should be replaced with goat, whereas llama should not be replaced with, it is correctly mentioned. ये भी स्टेटमेंट गलत है। अब सही बात क्या हो सकती है यहाँ पे कि lighter should be replaced with heavier, whereas visuna, vicuna should be replaced with nali. It is correct. So the position of goat and rabbit should not be interchange, इसकी ज़रूरत नहीं है। तो एक मिनट, यहाँ पे लाइटर शुड बी रिप्लेस, ये हमने आपको बताया ही कि यहाँ पे लाइटर और इस हेवियर से कोई रिलेशन नहीं है वार्मथ का। So this statement is also incorrect. The position of goat and rabbit should not be interchange. यहाँ पे angora wool is obtained from angora rabbit, ये बात सही है। It is much warmer and lighter than other wools. Mohair wool is obtained from angora goat, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो होगा ये स्टेटमेंट सही है। ऑप्शन बी जो है आपका वो सही होगा, ठीक है। So option B is the correct answer for our question. Okay, उम्मीद करता हूँ कि आज का भी डिस्कशन आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा है, ठीक। और आप हमसे अगर और भी ज़्यादा अच्छे से जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे वेबसाइट को विज़िट करें, ठीक है। ये हमारा student dot myclassroom dot digital, यहाँ पे आप हमें एक्सेस कर सकते हैं और हमारे अच्छे अच्छे और भी कंटेंट को आप यूज़ कर सकते हैं अपने नॉलेज के लिए, ठीक है। इसके अलावा आप हमें गूगल प्ले स्टोर से हमारे ऐप के थ्रू भी वहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ हम सोशल मीडिया पे भी आपको अवेलेबल मिलेंगे। और हमारा Facebook का ये हैंडल है, पेज है, ठीक है। इस पे आप इस एक्सेस, इस लिंक को हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप इन्हें एक्सेस कर सकते हैं। Instagram पे myclassroom underscore learning handle से हम अवेलेबल हैं, आप वहाँ से भी हमें रीच कर सकते हैं। सो, उम्मीद करता हूँ कि सारे के सारे डिस्कशन यहाँ पे आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे हैं और ऐसे ही अदर सब्जेक्ट में भी काफ़ी हेल्पफुल मिल रहे होंगे, ठीक है। सो, इसी नोट पे आज के लिए इतना ही। अगले सेशन में हम अगले लेक्चर में अगले डिस्कशन में आपके लिए फिर से नए सेशन का डिस्कशन लेकर के हाजिर होंगे। तब तक के लिए good bye, all the best, bye bye.